हे गाइस, आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके मोबाइल फ़ोन पे क्रोम ब्राउज़र में YouTube Studio का डेस्कटॉप वर्जन ओपन नहीं हो पा रहा, बल्कि उसके बदले जब भी आप जो है YouTube Studio का डेस्कटॉप वर्जन ओपन करने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पे आपके फ़ोन में जो YouTube Studio का एप्लीकेशन होता है वो बार बार ओपन हो जाता है। और ऐसी कंडीशन में आपको अपने YouTube के ऊपर या फिर वीडियो में कोई भी अगर सेटिंग करनी होती है तो वो आपसे नहीं हो पाती। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि ये जो प्रॉब्लम है उसको आप कैसे फिक्स कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि अगर आप जो है क्रोम ब्राउज़र में यूट्यूब को ओपन करते हैं और उसे डेस्कटॉप साइट पर करते हैं और उसके बाद जब आपका यूट्यूब जो है जैसे आपके कंप्यूटर में खुलता है उसी तरीके से आपके मोबाइल फ़ोन में खुल जाता है, तो वहाँ पे अगर आप अपने लोगो पे क्लिक करते हैं तो वहाँ पे जो YouTube Studio का ऑप्शन आता है, तो जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके फ़ोन में जो YouTube Studio का मोबाइल एप्लीकेशन होता है वो कुछ इस तरीके से ओपन हो जाता है। और ये बहुत ही इरिटेटिंग होता है और आपको जो भी अपने यूट्यूब के ऊपर सेटिंग करनी होती है वो इसकी वजह से नहीं हो पाती है। तो अगर आपको इसको फिक्स करना है तो बहुत ही सिंपल है। इसके लिए आपको जो है सिंपली आपके मोबाइल फ़ोन पर जाना है, वहाँ पर आपके फ़ोन में जो सेटिंग होती है उसमें आपको जाना है। सेटिंग में जाने के बाद नीचे जाना है और नीचे आपको ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन दिखेगा या फिर मैनेज ऐप या फिर ऐप का ऑप्शन देखने को मिल सकता है। तो अलग-अलग डिवाइस में अलग-अलग नाम हो सकते हैं। तो आपको ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको ऐप लिस्ट देखने को मिलेगी। हो सकता है कि आपके में इंस्टॉल ऐप भी हो सकता है, तो आपको ऐप लिस्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपके फ़ोन में जितनी भी एप्लीकेशन इंस्टॉल है वो सारे आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो YouTube studio, YT studio या फिर स्टूडियो, या फिर आप जो है सिंपली नीचे चले जाइए, यहाँ पे आपको YT studio के नाम से एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। तो आपको YT studio पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये ऑप्शन आएंगे, तो यहाँ पे आपको नीचे आना है और यहाँ पे एक ऑप्शन होगा ओपन बाय डिफ़ॉल्ट, आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, पहला होगा ओपन सपोर्टेड लिंक और दूसरा होगा सपोर्टेड लिंक। तो आपको ओपन सपोर्टेड लिंक पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जिसमें पहला ऑप्शन होगा allow app to open supported link और टिक जो है आपका इसी पे लगा होगा, तो पहले वाले ऑप्शन पे आपका टिक लगा होगा। तो आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पे जो थर्ड वाला ऑप्शन है don't allow app to open links, या फिर हो सकता है कि यहाँ पे लिखा हो कि ओपन टू अदर ऐप, तो जो भी तीसरे नंबर वाला जो भी ऑप्शन हो उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो मैं आपको यहाँ पे दिखा भी दूंगा। तो आपको don't allow app to open links पे क्लिक करना है और जब यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे और जब बैक जाएंगे तो वहाँ पे आपको ये जो सेटिंग है don't allow app to open links, ये आपको देखने को मिल जाएगी। आप एक बार क्लिक करके भी कंफर्म कर सकते हैं। जब आपका इतना काम हो जाए तो इसके बाद आप अपने क्रोम ब्राउज़र पे जाइए, वहाँ पे YouTube Studio का डेस्कटॉप वर्जन वापस से ओपन करने की कोशिश करिए। और इस बार जब आप जो है YouTube Studio को ओपन करेंगे तो वहाँ पे आपका जो YouTube Studio का मोबाइल एप्लीकेशन है वो ओपन ना होके आपका जो YouTube Studio है वो पूरी तरीके से ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। और अगर आपको सेम यही प्रॉब्लम जो है यूट्यूब ऐप के साथ आ रही है कि अगर आप जो है क्रोम ब्राउज़र में यूट्यूब को डेस्कटॉप मोड में खोलते हैं और वहाँ पे कई बार जो है आपका यूट्यूब ऐप ओपन हो जाता है, तो सेम यही सेटिंग आपको जो है यूट्यूब ऐप में भी करनी है। आपको फ़ोन के सेटिंग में जाना है, वहाँ पे यूट्यूब का एप्लीकेशन ढूंढना है और उस एप्लीकेशन के अंदर जो ओपन बाय डिफ़ॉल्ट होता है तो वहाँ पे आपको इसको डोंट अलाउ कर देना है। जैसे सेटिंग मैंने अभी बताई है वैसे ही सेम सेटिंग यूट्यूब ऐप में भी कर देनी है और उसके बाद जो है आपके यूट्यूब ऐप के साथ भी जो समस्या है वो सॉल्व हो जाएगी। तो गाइस ये वीडियो मैंने इसलिए बनाई है ताकि आने वाले टाइम में जब मैं आपके लिए YouTube स्टूडियो की कोई वीडियो बनाऊं तो आपको वहां पे कुछ भी करने में कोई भी समस्या ना हो, क्योंकि आपको पहले से पता होगा कि कैसे खुलेगा, तो आपको ये समस्या नहीं आएगी और आप सारी चीज़ें जो है आराम से कर पाएंगे। तो आई होप गाइस कि वीडियो पसंद आई होगी आपको, और अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।